असलाम अलेकूम इस हफते के दूसरे मेल बॉक्स में मैं हूँ आपकी होस डॉक्टर रूपा आज का पहला कमेंट सर्स क्विड गेम देखें और वैसा सेग्मेंट अपने शो में लेकर आएं मैंने शुरू किया है देखना और थोड़ा सा देखा और मुझे काफी बोरिंग लगा काफी ड्रैग भी लगा और खास तोर पर जब डब किया हुआ को सिल्सला होना तो इतना अट्रेक्टिव नहीं होता और फिर परफॉर्मर जो मेन करेक्टर है बिचारा वह बहुत ही रहा हुआ हम जब हला कि वह को रिया का बड़ा खडपैंच है आप डब वर्जन देख रहे हैं यह आप इंदी वाला देख रहें सर नहीं नहीं इंग्लिश और यह इंग्लिश में बहतरीन होता है यह कौन देखता है कि उसकी औरीजिनल लेंगिग कमाल है जब इंग्लिश नहीं देखा ना तो उसके बाद डब में आपका दिल नहीं लगता डब में उसके एक्सप्रेशन जो है आपकी उपीनियन है ना अब देखी मौसूफ की बात इवन आपकी बात लगा नहीं खारी हकीकत के साथ कि अगर आपने उसके फेशल एक्सप्रेशन देखने हैं तो आप वो कब देखेंगे और नीचे से पढ़ेंगे क्या आप जैसे लोग मुझे लगता है पता क्या है वो इशारों की जबान समझ जाते हैं कि आप यह कहा होगा और उसके एक्सप्रेशन देखें एंजॉय करते रहते हैं और कई दफ़रीज करके स्क्रीन पढ़ लिया कि इसने क्या कहा था वही मैं कैसे माल लूँ कि एक फॉरन लैंग्विज में चीज चल रही है आपने एक्सप्रेशन भी एंजॉय करने आपने स्क्रिप्ट भी एंजॉय करने सौरी आपने अंग्रेजी वर्जिन देखा है ना जी सर्थ जी मैंने भी अंग्रेजी देख जब वो गेम आएगी ना पहले एपिसोड में उसके बाद आपका जो इंटरस्ट पैदा होगा ना उसके अंदर मैंने वन गो में सर वो देखा है और मैं दुबारा देखने का ना वो दिल है गया जलिए मैं जब देख लूँगा तो फिर इन्शालला उसको फीचर करेंगे मिनी थीटर में या सेंटर स्टेज बिल्कुल सही है वारिया नेक्स्ट किमेंट डॉक्स अब आप शाही तरबार में मलका आलिया क्यों बन कर नहीं आती है यह जवाब दे दें क्योंकि आप काफी आपकी एक्टिंग जो है लोगों देख ली हुई है इस पे हम फिर कभी ब अब देखा है यह फिल्म देखी नहीं जवाब दे दो प्लीज इस बाद पता क्या है आपके हैं कौन में जो डॉक था उसका नाम टफी था टफी विद टी इनके पास डफी था विद डी तो मेरे खियाल से और दिल्चस्ट बात यह यह कि मैंने देखी नहीं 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 द तो मेरी जान में जान आई और पता है उस वक्त वो इंताई खूनखौर बेड़िया सिफत कुत्तों के बीच में खड़ा मज़स है उनकी तरह गूर रहा था और वो हैरान थी चोटूजा कहां से आगया है और कि अनुछ ला आकर बखार रहा है और काफी दूर घर से शुकर देने के चकर में इसका नाम डफर से डफी होगा रहा है और दूसरे कुट है नो छोटा या जा कह रहा है जी कदी ना आवी लिया करो हां नहीं वह उसकी बेखौफी देखो जरा उसे परेशानी नहीं कि यह मुझे कुछीर फार देंगे या कुछ और उन्होंने भी वैसे बड़ा लहाज किया उसका उन्होंने पहली वारी वेखिया इस लाके एड़ा साफ कुटा अमीर कुटा है नहीं यह बात है जी ओ आर की जी ओर सारे बड़े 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 कदावर गदा सिवत कुटे थे जी तो मेरे खाल से जवाब मिल गया है वजए तसमीह भी मिल दी वही बात जो मैं शाय कभी नहीं भूल पाऊंगा वो जो मैंने पुरिंदा मारा था और अर मैंने नहर के बीच मेंसे निकाल इला आ था है रहारा ओं पहादरी है तो यह पागल पना ज्यादा है बहादरी का इसम अब तकल नहीं तो यह उसने बड़ी हमाकत की थी लेकिन मैं भी उसके साथ धर लिया जाता था आमजा मासूम वो इतना है नहीं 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 लोग यही समझते थे कि यह जो करता है उसको आर्किस्ट्रेट आफ़ता आपकर लोग की दौर्दे ज्वेसला आपकर परवास कर जाए तो आपको शो के एंड तक इल्मी नहीं होगा देखे ना उनकी रूप परवास कर गई है वो है नहीं आज हमारे साथ नागी साथ फिट हैं और वो बहुत अपने आपको कंफटेबल समझते हैं बलके उनका मामला वही हो गया है अमानुल्ला का था कि इस मस्रूफियत की बिना पर वो अपने आपको फिट समझते हैं उनका दिल लगा रहता है तो वाई शुड़ आई टेल हम कि नहीं आप घर बैटें घर बैट कर और ज्यादा परेशान होंगे यबूसत जदा हो जाएंगे अच्छा सर एक सहाब बहुत जजबाती हो रहे हैं और वो कह रहे हैं कि जो आपके शो में आप वाईलिंस प्रमोट करते हैं कि मारते हैं और उस पर हस्री क्रियेट करते हैं तो वो आप कैसे प्रूफ कर रहे हैं नहीं वो कोई ऐसा मैंनी समझता पंजाब के अंदर जो कल्चर है ना मिजाख का इसमें इस कल्चर की तरवीज नहीं हो रही होती यह मस्खरों की तरह केरेक्टर्स हैं जो यह परफॉरमस दे रहे होते हैं और वो कोई रोल मॉडल नहीं होते हाकम बदहन बबू राना किसी सूरत रोल मॉडल नहीं हो सकता है नासर चन्योटी को किस पागल ने फॉलो करना है और उसकता है इस वक उनके जो फैंस बैठे हो वो कह रहे हैं नहीं उन्हें फॉलो नहीं करेंगे वो एंजॉय देखिए वो आपको एंटरेन कर रहे हैं आपने कभी सरकस का ओपनिंग स्लैप स्टिक्स क्या है ये कामीडी का एक अंदाज है भाईया अगर आपको नहीं पसंद है प्लीज मैं रिक्मेंट कर देता हूं दो तीन और चैनल्स हैं वो देख लिया करें अक्सरियत एंजॉय करती है बाद लोग तो ये भी कहतें जी आप हर वक्त हसते हसाते रहते है ये को काम है बला पागल पन है ना कि इस एहद ज्या में इस इंतहाई परिशान दोर में अगर आप हसी का सामान करते हैं तो मेरा मानना है कि ये कारे सवाब हैं लोगों की डिप्रेशन दूर होती है लोग रिफ्रेश होते हैं और ये महज कामेडी शो ही नहीं इसमें कोट करके मैं देता हूँ तो हमारा फार्मूला ये है वेदर यू लाइक इट और नॉट इसका मतलब यह हुआ कि ये महाश है तो अताबी जी फिर एक्शन मुवीज भी डिसलाइक करते होंगे बाज लोग उनका थ्रेश होल्ड बहुत बहुत लो हो पसंद नहीं करते हैं स्वालो नहीं कर पते यार ये कि और खास तोर पे पिछली एक एपिसोड ऐसी गही है जिसमें बाजार का जी उसमें नागी को अब ये बार बार पकड़ता था अब वो एक ऐसी चीज थी जिसमें एक हुक हो जाता है मामला वो फस गया और आपको ये भी याद होगा कि हमने वो बहुत जल्दी में किया था वो सेग्मेंट जी और परसनली लाइक इट वेरी मच अलदो उसमें वाइलन्स थी वाइलन्स ऐसी नहीं थी लोगों का ख्याल है आप हुमिलियेट कर रहे होते हैं आपसमें एक दूसरे को जोगों का ख्याल नहीं है ये चंद लोग ये अब इसकी एक लंबी बैस है मेरा ख्याल है ये उसका फोरम नहीं है तो वियर्ज ये था आज का प्रोग्राम अब वक्त हुआ है ब्लूपर्स का हापी वाच चलो मैं तुम्हारा ये शौक पूरा कर देता हूँ फिल्म का नाम बता दो एक हजार ए इनसानियत है की इनसानि बता हूँ मैं कि अथि फिल्म का नाम बता दो हो एक झाइड प्लार डांस ते हुटरम वहाला यार उसमें जाई कि नहीं ने नहीं वारे कि दूबारह वका क्यों को सिर्ट 얼마나 यग kicking ऐंगा मैं दारी जामा तेरे ओए तब खड़ा होगे रहा क्यों? हम इस हम इस शो के चाओ